hélo फ्रेंट्स, आज मैं आप लोगों को बादाम की तेल के बैनिफिक्स के बार में बताने जा रहे हूं मेरे पास यह ठील जो है यह रोगन बादाम शिरीन है यह हमदर्थ का रोगन बादाम शिरीन है यह आलमंड आउयल है दोस्तों और आलमंड आउयल के बहुत सारे यह आलमन ओयल है दोस्तों इसकी पैकेजिंग इस तरीके की है और यह अंदर से इस तरीके से निकलता है दोस्तों यह काच की बॉटल में आता है दोस्तों और यह तोड़ा यलो कलर का होता है यलो कलर का होता है इस तरीके से और यह 100% प्यूर बादाम का तेल है दोस्तों यह तेल यह तेल आपकी शरीप में बहुत सारे चीजों के लिए लापकारी है पहला दोस्तों यह देखे इसमें सारे मेंशन क्या हुआ है जिसके सर में जो टैंशन लेते वहां और टैंशन के वज़े से उनका माइनड बहुत रहता है परिशान रहते हैं तो वह न से खिची कि चीजी लगते हैं माइन में तो यह अपने सर में रोगन बादाम-शीरील की क अपने सर में मसाज करें रात को और फिर उसका असर आप देखें टेंशन रिलेफ होगा दिमाग को असानी मिलेगी और दिमाग को असानी मिलेगी और उसके बाद में जिसके माइन ब्रेंड पावर कम है यानि कि यादाश इसकी कम है दोस्तो उसकी यादाश को भी बढ़ाता है ये दिमाग में यादाश को बढ़ाता है दोस्तो ये इसके सर में बहुत सारे डेंटरफ हो गई हो वो डेंटरफ इसकी मसाज करने से डेंटरफ भी दूर हो जाता है दोस् और यह दोस्तो हार्ट के लिए दिल के लिए और ब्रेंट के लिए बहुत ही अच्छा है दोस्तो आप रात में एक चमज जो चोटे चमज में इसको लेकर एक नास दूद में इसको mix कर लीजिए और फिर इसको रात में पीज़े दोस्तों इससे आपके शरीर को ताकत मिलेगी आपके bones मजबूत हो जाएंगे आपके brain आपका brain भी मजबूत हो जाएगा आपकी आदास भी strong हो जाएगी और आप healthy फील करेंगे दोस्तों और इसको आपको winter में आप अपने सरीर की मसाज करते हैं तो यह आपकी winter में शरीर को warm रखता है कर्म रखता है दोस्तों और यह जिसके skin बहुत जादा dry है दोस्तों वो रात में इसको as a moisturizer के रोप में एक बून या दो बून लगा कर आपने हैंड में और इसको अपने face पर मसाज करें दोस्तों तो यह उसको भी दूर करता है दोस्तों face पर dry हो गया हो तो आपका यह रात में मसाज केजिए सुबह तक आपका face एकदम नरशिंग होगा मुलाइम हो जाएगा और face glow करने लगेगा दोस्तों और यह आपके make-up remover का भी काम करता है दोस्तों आई मेकप अगर आपको चुटाना हो तो आप आदाम की तेल की कुछ पूंदे कॉटन में लेजिए और उसको लगाईए अपने आइस पर और आई मेकप चुट जाएगा दोस्तों यह मेकप निभूफर के भी काम में आता है और सबसे जादा दोस्तों इसमें यह है कि जब छोटे चोटे बच्चे होते हैं नवजाद बच्चे होते हैं उनको सर्दी हो जाया करती है तो आप इस तेल को उनके सर पर मसाज कीजिए थोड़ सर नोस पर लगा दीजिए उनके और चाती होती है या दोस्तों सीना या चाती उस पर आप इसको लगा दीजिए तो बच्चे को गर्माहट मिलती है यह उससे भी रिलीफ कर रता है दोस्तों कहीं ना कहीं और यह आपकी रोगन बादाम शेरिंड का है यह तेल यह आपकी बोन्स बोन्स को भी स्ट्वन करता है ब्रेड को स्ट्वन करता एला को दूद में एक चोटा चमच टी स्पून दोस्तों टेबल स्पून नहीं टी स्पून यानि की चूटा चमच जो होता है उसको आप इसमें बादाम का ओई लेजे डालिए और दूद में खोल कर रात में पी लीजे यह बड़ों के लिए अच्छा है जो पढ़ने वाले बच्च रात में दीजे उन बच्चों का अबरें तेज हो जाएगा यादाश मदबूत हो जाएगी और स्ट्रेस दूर हो जाएगा पढ़ाई का आराम से बच्चे पढ़ेंगे जो बड़े होते हैं बार बार बातों को बूल जाया करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है आप इन बहुत अच्छे होते हैं अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लेस लाइक शेर कॉमेंट और थैंक्स फॉर वाचिंग माई वीडियो दोस्तों यह रहा आपका रोगन बादाम शिरीन मार्केट में कई अबलेवल्स होते हैं दोस्तों आप जिसका ब्रां का रोगन बादाम शिरीन है और यह जो है आप इसको इस्तमाल कीजिए और खुद इसके फाइदे देखिए एक दो दिन में इसका रिजर्ट नहीं आता है दोस्तों आप लागतार इसको यूज करेंगे तो ही इसका रिजर्ट पता चलेगा एक एक दिन में अगर आप चाहे किष़ इस खेना रिजर्ट में थैजर्ट नहीं रिजर्ट नहीं मिलता है आप इसको रागुलरी यूज करें तब ही मिलेगा दोस्तों बस इतना केह कि यह अगर आप मिलाएं तू टीज़ मिलाएं टेबलस्पॉन नहीं चोटा चंमच मिला यह पड़ा चंब के इतना मिला दोड में बड़े चमच के इतना नहीं दोस्तो और फिर आप पीजिए बड़े बढ़े बच्चे सब पी सकते हैं इसको जो बोन भी स्ट्रॉंग होगी मारो दिमाग भी तेज होगा और बोनस डिल को भी मद्बूती मिलेगी दोस्तों और शारीर भी आपका मद्बूत होगा स्किन पे लगाने से आपकी स्किन में गलो करेगी और स्किन में अच्छी होगी तो दार्क सिकल्स भी इससे दोर हो जाया करते हैं इसकिन को यह माश्य राजर के दूपे सीरम की तौर पर आप इसको लगाएं रोज रात में तो आपकी स्किन भी नरशिंग होगी गलो करेगी दोस्तों पस ऑईली स्किन वाले जो हैं वो जरा इसको यूज नहीं कर सकते हैं क्यो मॉस्चुराइजर के तरह सीरम की तरह दोस्तों अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आयो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और कोमेंट करना ना भूलेगा थैंक यू सो मच वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू झाले तरह सो मेंगरा भूले थैंक यूलेगा।